हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का shivom classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। अब हम जो क्लास 10th की जो साइंस के एनसीईआरटी सॉल्यूशन जो देख रहे थे, हर एक क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल के अंदर डिस्कस कर रहे थे, उसमें आगे बढ़ते हैं और हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है जो हमारे को डिस्कस करना है वो है when is the force experienced by a current carrying conductor placed in a magnetic field largest. Simple words के अंदर समझते हैं कि क्वेश्चन के अंदर क्या बोल रहे हैं। क्वेश्चन के अंदर आपको ये बोल रहा है कि मान लो कोई एक magnetic field है, कोई क्या है magnetic field है, जैसे मान लो यहां पर जो है वो इस तरीके से कोई magnetic field है, ये magnetic field है यहां पर बी, ये क्या है magnetic field, ठीक है। अब इसके अंदर मैंने क्या कर दिया, एक वायर रख दिया, ये वायर है मेरे पास, ये वायर मैंने यहां पर रख दिया, ये क्या है एक वायर है, ठीक है। अब इसके अंदर मैंने क्या कर दिया, करंट फ्लो कर दिया। करंट कितना है, मान लो आई है, ये क्या है करंट, इसके अंदर मैंने फ्लो कर दिया। तो क्या इस वायर पे ये जो magnetic field है ये फोर्स नहीं लगाएगा? तो बिल्कुल इस, इस ये जो वायर है इस पर एक फोर्स लगेगा, इस पर क्या लगेगा, एक फोर्स लगेगा। ये जो वायर है इस पर क्या लगेगा, एक फोर्स, और मान लो वो फोर्स मैंने क्या मान लिया, एफ, ठीक है, ठीक है साहब। अब ये जो इसकी लंबाई है, इसकी लेंथ ऑफ द वायर है, ये मैंने क्या मान लिया, एल मान लिया, मान लो एल है, एल है। तो इस तरीके से आपको एक सिचुएशन दे रखी है कि एक magnetic field है, उसके अंदर आपने एक वायर लिया, एक वायर उसको रख, अंदर रख दिया और इस वायर के अंदर आपने करंट फ्लो कर रखी है, कितनी आई करंट फ्लो कर रखी है, वायर की लेंथ कितनी है, एल इसकी लेंथ है, और इसके अंदर जब करंट हमने फ्लो किया तो इसके अंदर क्या होगा, एक फोर्स ये जो है इस पर अप्लाई होने लग जाएगा। ये जो वायर है इस पर एक फोर्स जो है वो लगने लग जाएगा। वो फोर्स मैंने क्या मान लिया, एफ। अब मैंने आपको बताया था कि इस तरीके से ये जो कंडीशन है इसमें फोर्स की वैल्यू कितनी होगी, एफ की वैल्यू कितनी होगी। तो एफ कितना होगा, सबसे पहले तो लिखो क्या, बी, जो मेरे पास क्या है magnetic field, उसकी वैल्यू लिखो। फिर लिखो आई, जो करंट उसके अंदर फ्लो हो रहा है। फिर लिखो उसके अंदर करंट कितना फ्लो हो रहा है, लेकिन उसकी लेंथ कितनी है, लेंथ। और फिर लिखो साइन थीटा।
अब सर आप ये बोलोगे सर ये थीटा क्या है, मेरे पास फॉर्मूला क्या आ गया, जो फोर्स लगेगा वो कितना लगेगा, B I L sine theta. अब आप बोलोगे कि सर ये थीटा क्या है, ये थीटा है कि जैसे मान लो करंट फ्लो हो रहा है इस तरफ ऐसे और magnetic field है इस तरीके से, तो इन दोनों के बीच के अंदर भी तो क्या बनेगा, एक एंगल बनेगा। तो इसका मतलब जो हमारे पास magnetic field है और जो करंट है उसके बीच के अंदर कितना एंगल बना हुआ है वो हो गया साइन थीटा। अब क्वेश्चन के अंदर क्या बोल रहा है कि ये लार्जेस्ट कब होगा, यानी कि इस वायर पे जो फोर्स लग रहा है इसकी वैल्यू मैक्सिमम कितनी हो सकती है, लार्जेस्ट वैल्यू कितनी हो सकती है। तो लार्जेस्ट वैल्यू के लिए मेरे को एक बात बताओ कि अगर साइन थीटा को मैं क्या कर दूं, जीरो कर दूं, तो साइन कितना हो जाएगा, जीरो, ये कितना हो गया जीरो, तो इसका मतलब फोर्स कितना हो गया जीरो। लेकिन मेरे को पता है कि थीटा जो होता है उसकी वैल्यू कहां से कहां तक वेरी कर सकती है, जीरो से वन के बीच के अंदर वेरी कर सकती है। अब जब मैंने जीरो ले लिया तब तो ये पूरा ही जीरो हो गया, लेकिन अगर मैं इसकी वैल्यू वन ले लूं तो मेरे पास जो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, बी आई एल आ जाएगी, जो क्या होगी मैक्सिमम। अब ये मैक्सिमम कब आएगी, वापस से लिखो एफ इज इक्वल टू क्या होता है, B I L sine theta. बार बार लिख लिख के इसको याद करो, ठीक है। अब मेरे को क्या करना है, इस साइन थीटा को मैक्सिमम करना है, तभी तो मेरी एफ की वैल्यू मैक्सिमम होगी। अगर ये वाली वैल्यू मैक्सिमम हो जाए, ये तो सेम रहेगी भाई, ये तो हर कंडीशन के अंदर सेम रहेगी। अगर मैं इस साइन थीटा की वैल्यू को अगर मैक्सिमम कर दूं तो मेरे पास इसकी वैल्यू भी मैक्सिमम हो जाएगी, और साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, वन हो सकती है। मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, वन हो सकती है। मैंने अभी आपको बताया कि जीरो से लेके वन के बीच के अंदर इसकी वैल्यू होती है, तो मैक्सिमम कितनी हुई, वन हुई। अब साइन थीटा की वन वैल्यू कब होती है, अगर sine theta is equal to one दे रखा है मेरे को, तो इसका मतलब थीटा is equal to कितना है मेरे पास, theta is equal to 90 degree है। क्यों? क्योंकि sine 90 degree is equal to one होता है। तो इसका मतलब मैंने थीटा की वैल्यू क्या रखी है, 90 डिग्री जो है वो रखी है। इसका मतलब करंट इस तरीके से है तो फील्ड इस तरीके से होना चाहिए, इन दोनों के बीच के अंदर एंगल कितना होना चाहिए, 90 डिग्री का होना चाहिए। उस कंडीशन के अंदर F is equal to क्या हो जाएगा, बी आई एल हो जाएगा, और sine theta is equal to तो वन हो ही जाएगा। ये इसकी मैक्सिमम वैल्यू हो सकती है।
जो मेरे पास वायर है जिसके अंदर करंट फ्लो हो रहा है, उसके अंदर जो फोर्स कितना अप्लाई करेगा वो magnetic field, उसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, बी आई एल हो सकती है। यहां पर बी क्या है, ये वो magnetic field है जो जिसके अंदर मैंने वायर को रखा है। आई क्या है, जो वायर के अंदर मैं करंट फ्लो कर रहा हूं ये उसकी वैल्यू है। एल क्या है, लेंथ ऑफ द वायर, उस वायर की लेंथ कितनी है। तो इस तरीके से एफ का वैल्यू मेरे पास क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा। अब आंसर कैसे लिखना है आपको नोटबुक के अंदर वो देखिए। We know that the force experienced by a current carrying conductor in a magnetic field is BIL sin theta. भाई जब किसी भी magnetic field के अंदर आप क्या कर रहे हो, कंडक्टर रख रहे हो, तो वो कितना फोर्स एक्सपीरियंस करेगा उसकी वैल्यू आप कैसे लिखेंगे, F is equal to B I L sin theta. So if we theta, अगर ये थीटा की वैल्यू में जो है वो क्या ले लूं, मैक्सिमम ले लूं, मैक्सिमम कितना हो सकता है, 90 डिग्री 1 हो सकता है। साइन थीटा की वैल्यू मैक्सिमम कितने ले सकते हैं, 1 ले सकते हैं। और साइन थीटा की वैल्यू 1 कब आएगी, जब मैं थीटा को जो है वो 90 डिग्री ले लूंगा। If theta angle between the direction of magnetic field and current carrying conductor, theta क्या है कि भाई जो इस तरीके से जो वायर है उसके अंदर जो करंट फ्लो हो रहा है और ये जो magnetic field है इसकी जो डायरेक्शन है उसके बीच के अंदर जो थीटा जो एंगल बन रहा है उसको मैं क्या बोल रहा हूं, थीटा। ये मैक्सिमम कब हो सकता है, जब ये 90 डिग्री हो, then the force is maximum. तो इस कंडीशन के अंदर क्या हो सकता है, ये मैक्सिमम जो है वो हो सकता है। अब कैसे हो सकता है मैंने आपको डिटेल के अंदर बता दिया, आपको लिखना कैसे है वो मैं आपको समझा रहा हूं। तो इस तरीके से आपको जो है ये आंसर जो है वो फॉर्म करना है। मैं एक बार से आपको रिवाइज करवा देता हूं ताकि चीजें जो है आपको याद हो जाए। मैंने क्या समझाया आपको कि भाई जैसे मान लो ये कोई फील्ड है इस तरीके से, इसके अंदर मैंने क्या रख दिया, एक वायर रख दिया, ये वायर है, और इसके अंदर क्या हो रहा है, करंट फ्लो हो रहा है। करंट कितना है, मान लो आई है, और ये जो magnetic field है इसकी वैल्यू कितनी है, बी है, इसकी लेंथ कितनी है, यहां से लेकर यहां तक की ये एल है, और इन दोनों के बीच के अंदर मान लो ये थीटा एंगल बन रहा है। तो ये इस वायर पे कितना फोर्स जो है वो अप्लाई होगा, तो F is equal to मैं कैसे लिखूंगा, B I L sine theta. ये B क्या है, magnetic field, I क्या है, जो वायर के अंदर करंट फ्लो हो रहा है, L क्या है, लेंथ ऑफ the wire, और थीटा क्या है, साइन थीटा क्या है, जो हमारे पास magnetic field है और जो मेरे पास जो करंट इसके अंदर फ्लो हो रही है उसके बीच के अंदर एंगल कितना है। ये मैक्सिमम कब होगा? जब साइन थीटा जो है वो क्या हो जाएगा, वन होगा। और sine theta is equal to one है, इसका मतलब थीटा कितना हो गया, यानी कि साइन 90 की वैल्यू जो होती है वो क्या होती है, वन होती है। इसका मतलब थीटा की वैल्यू क्या हो गई, 90 डिग्री। तो ये मैक्सिमम कब होगा? जब थीटा की वैल्यू 90 डिग्री होगी उस कंडीशन के अंदर। और ये अगर आपसे पूछे कि कितना होगा मैक्सिमम, तो कितना हो सकता है, बी आई एल, ये इसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी। और ये कब होगा? जब theta is equal to 90 degree होगा, तो उस कंडीशन के अंदर sine theta is equal to क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, और बी आई एल जो है इसका मैक्सिमम वैल्यू होगा। इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन जो है वो सॉल्व करना है। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, हर एक चीज आपको समझ में आया होगी। फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, या फिर जो स्क्रीन पे नंबर दिख रहे हैं आपको उस नंबर पे आप मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में आपको जो है नोट्स वगैरह भी प्रोवाइड करा दूंगा। कोई सी भी क्लास के अंदर जो आप पढ़ रहे हो कि हर सब्जेक्ट के मेरे पास अवेलेबल है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट जो है मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा, वीडियो समझ में आया होगा। अगर अच्छा लगा है, वीडियो समझ में आया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए। Thank you so much.